कि तेरह दिन के बाद राख ठंडी हुई, मामला भी ठंडा हो जाएगा।
हाँ, मामला भी ठंडा हो जाएगा, लेकिन इनकी सोच ठीक नहीं है। मामला ठंडा नहीं होगा, आम जनमानस उठेगा, लोग सड़कों पे उतरेंगे।
हवाली हो रही है, ये सरकार के लिए बहुत हानि है।
हानि है।
आने वाले काल में जो ये परिस्थितियाँ बन रही है, ये आने वाला काल जो है, ये सरकार के लिए बहुत हानि है।
हाँ।
न्याय के नाम पे तो अभी का जो ये प्रशासन है हमारा बहुत ही शिथिल चल रहा है, क्योंकि और भी जो अपराध होते हैं उत्तर प्रदेश में वो भी जो है सरकार वहाँ पर बहुत मजबूती के साथ कदम उठाती है, सारी चीज़ों को करती है। लेकिन यहाँ पर ठाकुर और ब्राह्मण ब्राह्मण जो है, जो ये लोग चला रहे हैं, ऐसा नहीं है कि ब्राह्मण अकेला नहीं है। कुछ लोग कहते हैं कि ब्राह्मण जाएगा कहाँ, ऐसा नहीं है कि बीजेपी किसी की जो है वो बना के रखे हैं कि अगर जो है ब्राह्मण बीजेपी नहीं जाएगा तो कहाँ जाएगा, जाएगा, उसका अपना भी स्तंभ है। हम लोग अपना जो है भगवा आर्मी की तरफ से यहाँ पे आए हैं और हम लोग चाहेंगे कि जो है सब लोग इकट्ठा होके निशा निशा तिवारी जी हैं, उनके साथ जो है पूरी तरीके से हम लोग लगे रहेंगे और न्याय दिलाएंगे।
नहीं, जैसे
को चुनी है तो उनको यहाँ आना चाहिए और जो है पीड़िता के साथ अपना जो नहीं जो भी जारी किए हैं यहाँ पर आए नहीं, श्वेत पत्र जारी करने से कुछ नहीं होगा।
नहीं, श्वेत पत्र जारी किया है,
यहाँ पर जो जो ये मतलब गांव है सुखोली गांव, उनको यहाँ आना चाहिए और जो है पीड़िता के साथ अपना जो है आश्वासन देना चाहिए।
नहीं तो हम लोग अपने हिसाब से अभी उस दिन सुने के ले, लेने के लिए हम तत्पर हैं, लेना जानते हैं, उसमें कोई ऐरा गहरे वाली बात नहीं, नत्थू खैरा वाली। अभी हम उन्हें देख रहे हैं, दो दिन की बात है, आपने देखा तिकोनिया पार्क में, वो झूठा बयान नहीं है, उसको हम करना जानते हैं।
नहीं, कहीं न कहीं वहां एक करोड़ रुपए सिक्योरिटी की मांग की गई, न्याय की मांग की गई।
हाँ,
अच्छा, वहां जो बातें हुई, यहाँ धरातल पर कुछ दिख
ना दिख रहा है और ना हमें संभावना है, लेकिन मित्रवर आप समझ रहे हैं, ज़्यादा दिन की बात नहीं है, कल नहीं परसों में तेरहवीं हो जाएगी। उसके बाद माननीय पवन पांडे जी इत्यादि लोगों ने आपको भी उस समय बताया होगा, आपने भी विज्ञापन देखा होगा। हम लोग स्वतः हैं उस लायक, किसी के बंधुआ गुलाम थोड़ो हैं। आपने उस दिन देखा था, भाई साहब ने भी बताया है कि बीजेपी हमसे, हम बीजेपी से थोड़ो हैं।
नहीं, न्याय की बात हम कर रहे हैं, न्याय को लेके।
बस दो दिन बाद उसका जो है।
न्याय कहाँ हो रहा है? न्याय हो ही नहीं रहा है। न्याय दस लाख रुपए दे, एक करोड़ में दस लाख का क्या मतलब होता है, आप बताइए, होता है कहीं?
चिलगम का
दस चिलगम भी नहीं मिलेगा, अगर बांटो तो चिलगम भी नहीं मिलेगा। दस लाख माने क्या होता है? इतने बड़े बच्चे के लिए परवरिश करने के लिए जो आठ साल का है, उसकी बाईस तेईस साल की उम्र में पहुंचते पहुंचते दस लाख रुपए कहाँ जाएगा? एक एडमिशन करवाने आप चले जाइए उसमें।
वर्तमान विधायक की बात करेंगे, जहां घटना हुई थी, वहां के वर्तमान विधायक के बारे में क्या कहेंगे?
अरे भैया, वो अब अभी आपने उनके उनके मुंह से सुन ही लीजिए, निशा जी की पीड़िता के मुंह से लिया। अब हमारे मुंह से क्या सुनना चाहते हैं? उनके पास में तो इतना बड़ा विद्यालय, इतना, हम उन्हें कतई वोट नहीं देंगे अगर वो हमारे कार्य में नहीं
आप वोटर हैं, आप वोटर हैं उनके,
वो पार्टीवादी काम थोड़ी कर रहे हैं, वो तो सम जातिवादी काम कर रहे हैं ना।
आएंगे तो हम अगर अगर वो हम लोगों के कार्य में जात-पात हटा के काम नहीं करेंगे तो उन्हें हम तो देंगे ही नहीं, और जो चार देंगे कि भाई साहब आज मेरे साथ घटित हुआ कल आपके साथ होगा।
मतलब कहीं न कहीं लोगों में दर्द है, कहीं न कहीं लोगों में गुस्सा है और कहीं कहीं लोगों में न्याय की मांग है। आप देख ही
जी इतनी निर्गम हत्या की गई, शासन प्रशासन जिस तरह से मौन है, बहुत सोचनीय विषय है। आप सभी इस पे विचार करिए, नहीं तो आने वाले समय में हमारे देश का क्या हाल होगा आप सब खुद ही सोचिए।
मैं जैसे जो सरसा हमारे जो शासन और प्रशासन की जिस प्रकार की रवैया है, जिस प्रकार का मौन है, वो कहीं ना कहीं तो मैं ये बोलना चाहूँगा कि शायद वो हत्यारे को मतलब परवरिश दे रहा है या प्रोटेक्शन दे रहा है।
प्रोडक्शन दे प्रोडक्शन कर रहा है।
जिस प्रकार अभी बारह दिन बीत गए हैं और घटना को अभी बाकी परिवार के साथ जो सहानुभूति हमारे माननीय सांसद महोदया जी के द्वारा नहीं मिली, हमारे माननीय विधायक के द्वारा नहीं मिली, तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि शायद इन्हीं लोगों की पैठ है, इन्हीं लोगों की एक चाल है। मैं तो ये भी बोलना चाहूँगा। और क्योंकि जिस प्रकार बाबा की बुलडोजर की सरकार और इनसे हमें जिस प्रकार की उम्मीदें होती हैं कि ये बोलते हैं खुद के लिए भी कि हम अगले चौराहे पे हम यमराज आपका इंतज़ार कर रहा है, तो कहीं ना कहीं दोषी को फरार कराने में या दोषी को अभी तक सज़ा नहीं दिलाने में इनका अहम रोल रहा। हमारे जो लोकल के शासन और प्रशासन के जितने भी अधिकारी हैं।
ये भाई साहब खड़े हैं, भगवा आर्मी, भगवा रंग,
बिल्कुल असर पड़ेगा इसका। फ़िलहाल हम लोग भगवा आर्मी और उसके बाद संघ के स्वयंसेवक भी हैं। तो आप जानते हैं ब्राह्मण हमेशा सर्वोपरि रहा है, वह सबका गुरु है। क्योंकि आज से नहीं, भगवान रामचंद्र जी पैदा हुए थे तब उनके भी गुरु गुरु थे। इस तरीके से जिस तरीके से ब्राह्मणों की हत्या हो रही है, या निसंदेह यह समाज को बहुत ही गलत संदेश जा रहा है और ब्राह्मण सर्वोपरि रहा है, उसके पाप से भाजपा नहीं, भाजपा का विलय हो जाएगा।
भगवान तन मन धन।
भगवा आर्मी संभव पूरी मदद करने के लिए तैयार, तन मन धन तीनों से। प्रशासन से जहां तक होगा वो गुहारी लगा सकता है। हत्यारे तो हमें नहीं हम लोग हत्या कर पाएंगे, निरीह हो जा रहे हैं प्रशासन के सामने। प्रशासन से गुहार लगाना ही हमारा कर्तव्य है। जैसे तिकोनिया पार्क में सभा हुई, सब लोगों ने मांग की, आज तक प्रशासन ने कुछ नहीं किया।
चीफ हैं राजू मिश्रा जी, वही समय किसी काम से हरियाणा गए हैं। उन्होंने अपने उन्होंने मतलब पूरे जो हम लोग आए हैं उन्होंने पूरा नेतृत्व किया, हम लोगों को बताया कि आप वहाँ पे जाइए। और हमारे चाचा जी राम प्रवेश मिश्रा जी ने, हम लोग सभी साथ में आए और हम लोगों का सीधा ये है कि जो हमारी पीड़िता हैं उनको न्याय मिले और जो है हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो भी हो सके हम लोग स्कैन जो है उनका क्यू आर कोड हम लोगों ने लिया, जो भी हो सकता है हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो भी ज़्यादा कुछ तो नहीं, बिल्कुल मदद करने का पूरा प्रयास हम लोगों का रहेगा युवा साथियों का, जहाँ तक हो सकेगा।
मदद करने का प्रयास।
भगवा आर्मी जो कि हमारे जो चीफ हैं उसके राजू भैया, उन्होंने भी बोला है कि मैं वहाँ हरियाणा से भी जो भी हो सकेगा मैं उनको आज क्यू आर कोड भेज दूंगा, वो भी जो जो भी हो सकेगा वहाँ से मदद पूरी तरीके से की जाएगी।
राजू जी।
और उनका जो है नेतृत्व जो अभी वो कर रहे हैं इस भगवा आर्मी अयोध्या धाम का, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा यहाँ से। और हो सकता है वो दो अगले दो चार सात दस दिन में आएँ तो हम लोग उनके साथ फिर यहाँ पर आएँ। और अगर प्रशासन अभी जो आगे जो कदम उठाएगा उसके बाद हम लोग फिर आएंगे। ऐसा नहीं कि मैं आज आया हूँ फिर अगली बार नहीं आऊँगा, हम लोग बराबर यहाँ आते रहेंगे और जो हो सकेगा हम लोग करेंगे, न्याय दिलाएंगे। और जो अपराधी है वो उसकी कोई जाति नहीं होती है, अपराधी अपराधी है और उसका इनकाउंटर होना निश्चित है, मैं ये गारंटी करता हूँ।